हेलो दोस्तों, welcome to teams four win YouTube channel. तो अभी हम बात करने वाले हैं, जो प्रीव्यू देखने वाले हैं वो मैच है चैंपियंस लीग का बोरुसिया मुनसन ग्लैडबैक वर्सेस शख्तर दोनेस्क। तो वीडियो एंड तक देखते रहो, वीडियो लाइक जरूर करना। बहुत से लोग वीडियो लाइक नहीं करते, तो यार वीडियो जरूर लाइक करके जाया करो। और कोई भी प्रॉब्लम हो वीडियो में तो कमेंट करके बताओ, ताकि नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं इंप्रूव कर सकूँ। बाकी दिक्कत होनी नहीं चाहिए कि कोई दिक्कत ना ही हो। तो फाइनल टीम Telegram चैनल पे ही मिलेगी। आज चार पांच मैचेस हैं, चार चैंपियंस लीग के मैचेस हैं, बाकी जितने भी मैचेस हैं उन सभी की team, final team, small league team वो मिलेगी Telegram चैनल पे। TEAMS4WIN के Telegram चैनल पे लगभग 105 के 1,05,000 सब्सक्राइबर्स हैं, तो आप भी जाके जुड़ो, अभी जाके Telegram चैनल ज्वाइन करो। सभी स्पोर्ट्स की फ्री टीम मिलेगी बिल्कुल, तो अभी जाके ज्वाइन करो। और फुटबॉल में हमारे रिजल्ट तो बहुत अच्छे हैं, तो अभी जाके ज्वाइन करो Telegram चैनल। लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं, या फिर डायरेक्टली सर्च कर सकते हो TEAMS4WIN, मैं बता देता हूँ आपको। डायरेक्टली आप telegram ऐप पे जाओगे तो आपको सर्च करना है at the rate teams four win बिना स्पेस के, तो ऐसे सर्च करोगे तो आपको चैनल मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट लिंक डाल दूंगा मैं, तो डायरेक्टली लिंक से भी ज्वाइन कर सकते हो। देखिए इस मैच का प्रीव्यू, तो बोरुसिया मुनसन ग्लैडबैक 4-2-3-1 फॉर्मेशन होने वाला है। दो मेन प्लेयर्स इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स अनअवेलेबल हैं यहाँ पे। प्ली कोविड की वजह से आइसोलेशन में है, हॉफमन इंजरी की वजह से। दोनों अभी तक के सीज़न में और लास्ट सीज़न भी दोनों का परफॉर्मेंस शानदार रहा था। लास्ट सीज़न प्ली टॉप स्कोरर था और लास्ट मैच में भी जो यूसीएल का मैच था उसमें हैट्रिक मारी प्ली ने। तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं बोरुसिया मुनसन ग्लैडबैक की टीम के लिए। पर अटैकिंग ऑप्शंस की कमी नहीं है यहाँ पे बोरुसिया मुनसन ग्लैडबैक के, काफ़ी अच्छे अटैकिंग ऑप्शंस है। तो प्ली नहीं है तो यहाँ पे एम्बोलो आ जाएगा और हॉफमन की जगह हरमान आ जाएगा, हरमैन आ जाएगा, जो भी है तो ये आ जाएगा। ये भी अच्छा प्लेयर है काफ़ी, तो ये आ जाएगा यहाँ पे। शख्तर दोनेस्क पहले से ज़्यादा स्ट्रेंथ बढ़ी है, क्योंकि पहले जो मेन प्लेयर्स, कुछ मेन प्लेयर्स अवेलेबल नहीं थे इंजरीज की वजह से, अब वापस कर, वापसी कर चुके हैं। मोराइस जो उनमें से एक है, मोराइस, जूनियर मोराइस, यूरोपा लीग का लास्ट सीजन अच्छा गया मोराइस, पैट्रिक और मार्लोस के लिए। तीनों अवेलेबल हैं इस मैच के लिए, I hope तीनों स्टार्ट करें। अनअवेलेबल जो इस मैच में अवेलेबल नहीं है शख्तर की तरफ से इस्माइली, मैक्सिम मेलिसेव और कोनोप्लियांका, कॉर्नियंको और कोवालेंको, ये अनअवेलेबल हैं शख्तर की तरफ से। सेट पीस टेकर्स की बात करूँ तो बोरुसिया मुनसन ग्लैडबैक की तरफ से कॉर्नर्स पैट्रिक हरमैन लेगा। वैसे तो जोनस हॉफमन लेता है पर वो अवेलेबल नहीं है, तो हरमैन के हरमैन लेगा यहाँ पे। फ्री किक्स अलेसानी प्ली, प्ली भी इस मैच में अवेलेबल नहीं होगा, तो बेंसेबाइनी के चांसेस हैं कि बेंसेबाइनी ले free kicks. Penalty last Tyndall और बेंसेबाइनी फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर। अगर स्टिंडल पिच पे रहता है तो स्टिंडल ही लेगा, बाकी हो सकता है जल्दी सब्सटीट्यूट हो जाए तो और कोई दिक्कत हो तो बेंसेबाइनी लेगा। सेकंड चॉइस पेनल्टी टेकर, दोनों पेनल्टीज लेते हैं, फर्स्ट चॉइस तो स्टिंडल है, तो दोनों को टीम में ज़रूर रखना है इन दोनों को ही। सख्तर की बात करूँ तो कॉर्नर्स मार्लोज, फ्री किक्स मार्लोज और एलन पैट्रिक, पेनल्टी लेगा एलन पैट्रिक। पैट्रिक का भी लास्ट सीजन यूरोपा लीग में देखा था मैंने इन प्लेयर्स को, सख्तर को मैंने मतलब ज़्यादा देखा नहीं, लास्ट सीजन यूरोपा लीग में ही देखा था। और ये जो दो तीन प्लेयर्स हैं शानदार परफॉर्मेंस स्पेशली मार्लोज और पैट्रिक की, तो अगर खेलते हैं तो दोनों ज़रूर पिक करना। रिसेंट फॉर्म बोरुसिया मोनशेनग्लैडबैक की यहाँ पे पांच मैचेस में से दो जीती हैं, दो ड्रॉ, एक मैच हारी है। जो सेकंड लास्ट मैच था वो हारी बायर लीवरकुजन के अगेंस्ट बुंडेसलीगा में फोर थ्री से, हाई स्कोरिंग मैच था। और जो लास्ट मैच था उसमें ड्रॉ रहा बोरुसिया मोनशेनग्लैडबैक का। सख्तर की बात करूँ तो सख्तर लास्ट पाँच में से दो, दो जीती हैं, एक हारी है और दो ड्रॉ, एक मैच हारी है ग्लैडबैक के अगेंस्ट ही, जो एक महीने पहले शायद मैच था, शायद एक ही महीने का गैप रहा है, इंटरनेशनल ब्रेक से पहले मैच था, जो चैंपियंस लीग का मैच था उसमें सिक्स नील से बहुत बुरी तरह से हराया ग्लैडबैक ने। उसके बाद अच्छा कमबैक किया यहाँ पे सख्तर ने, अपनी जो राइवल है अपनी लीग डोमेस्टिक लीग में डिनेमो कीव जो भी है वो टीम का नाम, उसको हराया। राइवल है और अभी मतलब बहुत अच्छी टीम है वो भी, one of the best team in Ukraine. तो अच्छा कमबैक किया सख्तर, अभी अच्छी फॉर्म में दिख रही है। तो इतना इजी नहीं होने वाला जैसे लास्ट मैच में हुआ था, सिक्स नील से बुरी तरह से हराया था, आई थिंक वैसा नहीं होने वाला इस टाइम। तो हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो एक मैच जो लास्ट मैच रिसेंटली इनका मैच हुआ उसमें सिक्स नील से हराया बोरुसिया मोनशेनग्लैडबैक ने, बुरी तरह से हराया सख्तर को उनके होम ग्राउंड पे। उसमें प्ली ने हैट्रिक मारी थी, स्टिंडल ने एक गोल एक असिस्ट किया था, बेंसेबाइनी ने एक गोल किया था और प्ली ने एक असिस्ट भी किया था। तो प्ली वहाँ हैट्रिक हीरो था और इस मैच में अवेलेबल है नहीं। और इनके ग्रुप की बात करें तो group B UEFA Champions League का जो ग्रुप बी है टफेस्ट ग्रुप कह सकते हैं, मतलब one of the toughest group इस सीज़न का अभी तक, मतलब अभी तक की जो परफॉर्मेंस रही है टीम्स की बहुत। यहाँ पे मैड्रिड देख सकते हो थर्ड पोजीशन पे है, मैड्रिड और इंटर जैसी टीम्स जो बॉटम पे है, और ग्लैडबैक और सख्तर जो अंडरडॉग्स हैं वो टॉप पे हैं यहाँ पे पाँच पॉइंट्स के साथ और चार पॉइंट्स के साथ। ग्लैडबैक इकलौती ऐसी टीम है जो अभी तक हारी नहीं है इस ग्रुप में, एक मैच जीती हैं, दो ड्रॉ रहे हैं तीन मैचेस में से, और ये दो ड्रॉ भी थोड़ा सा अनलकी रही वो एट्टी सेवन्थ मिनट के बाद कंसीड किए तीन गोल, तो उसमें अनलकी रही वो थोड़ी सी। मैड्रिड के अगेंस्ट एट्टी सेवन्थ मिनट पे टू नील से आगे थी, फिर पाँच मिनट में दो गोल कंसीड किए, वो मैच ड्रॉ रहा। इंटर के अगेंस्ट वन नील से आगे थी नाइन्टी मिनट तक, फिर नाइन्टी मिनट पे रोमेलो लुकाकू ने गोल किया और वो भी ड्रॉ रहा। तो थोड़ा सा अनलकी भी रही ग्लैडबैक। सख्तर की बात करूँ तो स्टार्ट तो बहुत अच्छा किया था, मैड्रिड को थ्री टू से हराया फर्स्ट मैच में, फिर सेकंड मैच नील नील ड्रॉ रहा, इंटर को स्कोर नहीं करने दिया, बहुत अच्छा डिफेंस। पर यहाँ पे ग्लैडबैक के अगेंस्ट थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा नहीं बहुत ज़्यादा ही लिया, सिक्स नील बहुत बुरी तरह से हराया ग्लैडबैक ने।
तो देखते हैं Dream eleven team. Final team Telegram channel पे ही मिलेगी, तो Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लो। मैंने लिंक बता दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अभी जाके ज्वाइन करो Telegram Channel. फाइनल टीम वही मिलेगी। बहुत से लोगों ने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक करो यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। देखते हैं Dream 11 Team. तो स्ट्राइकर्स यहाँ पे इस मैच में चार पांच स्ट्राइकर्स होंगे। स्ट्राइकर सेक्शन में पांच स्ट्राइकर्स, प्ली नहीं, प्ली नहीं है सॉरी, थुरम, मोराइस और टाइसन, एम्बोलो और हरमैन। तो जो दो मस्ट पिक स्ट्राइकर्स वो तो जरूर पिक करना आप, थुरम और मोराइस। यहाँ पे कंफ्यूजन होगा आपको, ब्रिल एम्बोलो लें या Patrick Herrmann. Embolo last season अच्छा था, एम्बोलो का दस गोल किए थे, शायद दस या आठ गोल थे और छः सात असिस्ट थे। पैट्रिक हरमैन उतना अच्छा नहीं था, ब्रिल एम्बोलो के मतलब बराबरी का सीज़न नहीं गया था उतना अच्छा, पर प्लेयर अच्छा है, जो रिसेंट मैचेस में मैंने देखा है तो उन सभी में अच्छी परफॉर्मेंस रही थी हरमैन की। तो मैं रिस्क लूँगा थोड़ा सा और हरमैन के साथ जाऊँगा। बाकी सेफ जाना चाहते हो तो एम्बोलो के साथ जाओ स्मॉल लीग में, मैं हरमैन के साथ जाऊँगा। मिडफील्ड में लास्ट टिंडल और ऑफमैन है नहीं इस मैच में, तो फ्लोरियन नेहोस को पिक करूंगा। बिना गोल बिना असिस्ट के भी तीस चालीस पॉइंट हर मैच में दे रहा है, तीस पॉइंट तो हर मैच में दे रहा है बिना गोल बिना असिस्ट के भी, और अगर गोल असिस्ट कर देता है तो क्या ही बात होगी। बाकी इतने पॉइंट तो पक्का देगा ये, तीस चालीस पॉइंट। एलन पैट्रिक जरूर पिक करना और टेटे। डिफेंस में गिंटर, लाइनर, लाइनर की परफॉर्मेंस अच्छी रही लास्ट मैच में, गिंटर यहाँ पे और रेमी बेंसेबाइनी गोलकीपर सेक्शन में पियाटो। तो ये कॉम्बिनेशन स्मॉल लीग के लिए सेफ कॉम्बिनेशन एकदम। कैप्टन के लिए यहाँ पे safe option Lars Stindl, vice captain Marcus Thuram, vice captain और ट्राई कर सकते हो, थोड़ा सा रिस्क लेके वाइस कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो यहाँ पे पैट्रिक हरमैन को भी, अच्छा प्लेयर है। रिकॉर्ड्स में मतलब इस सीज़न इतना कुछ बहुत किया नहीं, एक असिस्ट किया है, हाँ एक असिस्ट है, बाकी ज़्यादा कुछ खास है नहीं हरमैन के नाम पर, प्लेयर अच्छा है, ट्राई कर सकते हो उसको एज ए वाइस कैप्टन। और वाइस कैप्टन के लिए एक और रिस्क ऑप्शन है, एलन पैट्रिक को भी वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, पेनल्टी लेगा और अच्छा किया, अच्छा प्लेयर है, पेनल्टीज भी लेगा। और लास्ट मैच में जो सेकंड लास्ट मैच था उनका डिनेमो की, उसमें भी स्कोर किया था पैट्रिक ने। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशंस की बात करूँ, ग्रैंड लीग के लिए कुछ इंपॉर्टेंट जो आप कैप्टन और वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। Patrick Herrmann captain grand league में इस बंदे को जरूर ट्राई करना, अच्छा प्लेयर है, इसको कैप्टन ट्राई कर सकते हो। और जो है एलन पैट्रिक, ये दोनों इनको कैप्टन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बेंसेबाइनी भी एक अच्छा ऑप्शन है कैप्टन के लिए, स्टिंडल की जगह नहीं, मतलब ऐसे फुल बैक है और थोड़ा ऑफेंसिव फुल बैक है, अच्छा करता है, तो पेनल्टीज भी लेता है कभी कभी। स्टिंडल नहीं होगा तो पेनल्टी यही लेगा, बाकी स्टिंडल तो होगा ही। तो पेनल्टीज भी ले सकता है, कंफर्म नहीं यार इन दोनों में से कोई भी लेता है। वैसे मोस्टली स्टेंडल स्टेंडल ने भी दो पेनल्टी ली और बेंसेबाइनी ने भी दो लिया, तो थोड़ा थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। बेंसेबाइनी भी एक अच्छा ऑप्शन है ग्रैंड लीग में कैप्टन के लिए। तो आई होप वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, फाइनल टीम के लिए Telegram Channel ज्वाइन करो, फाइनल स्मॉल लीग टीम के लिए।